नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में। दोस्तों, आज हम कुछ बात करेंगे ज्ञानवर्धक, यानी कि जो हमारे लिए आम लाइफ में बेहद ज़रूरी होती हैं जो बातें, उनके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। नमक जो हमारे खाने के स्वाद को बढ़ाता है, यदि खाने में नमक ना हो तो खाने का स्वाद बेस्वाद हो जाएगा। जिस तरह खाने के लिए नमक उपयोगी है, उसी तरह इसका इस्तेमाल हमारे जीवन को भी खुशहाल बना सकता है। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि वास्तुशास्त्र के अनुसार नमक में अद्भुत शक्ति होती है, जिस कारण घर में नकारात्मक ऊर्जा यानी निगेटिव एनर्जी नहीं आ पाती। साथ ही इसके प्रयोग से धन और स्वास्थ्य के साथ साथ राहु केतु के अशुभ प्रभाव भी नष्ट हो जाते हैं। तो आइए आपको आज हम बताते हैं नमक के कुछ गुणों के बारे में। पहला गुण, माना जाता है कि नमक का प्रयोग करके नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट किया जा सकता है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल नज़र उतारने के लिए भी किया जाता है। पारिवारिक सदस्यों को नज़र लगने पर एक चुटकी नमक उनके ऊपर से तीन बार घुमाने के बाद बाहर फेंक दें या पानी में बहा दें। ऐसा करने से नज़र दोष समाप्त हो जाएगा। दूसरा गुण, वास्तु दोष को खत्म करने के लिए कांच की कटोरी में नमक डालकर बाथरूम और टॉयलेट दोनों जगह रखें। नमक और कांच राहु की वस्तुएं होने के कारण उनके नकारात्मक प्रभाव को समाप्त करते हैं। राहु को निगेटिव एनर्जी और कीट कीटाणुओं का भी सूचक माना जाता है। ये घर के सुख, धन और स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं। तीसरा गुण, कांच के पात्र में नमक डालकर घर के किसी भी कोने में रख दें। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है। राहु केतु की दशा या मन में बुरे विचार और डर उत्पन्न होने पर यह उपाय लाभकारी सिद्ध होता है। आप ऐसा पंद्रह दिन में एक बार कर सकते हैं दोस्तों। चौथा गुण, टुकड़े वाले नमक को लाल रंग के वस्त्र में बांधकर पोटली बनाकर घर के मेन गेट पर लटकाने से बुरी शक्तियां घर में प्रवेश नहीं कर सकती। व्यापार में प्रगति के लिए कार्यस्थल के मुख्य द्वार पर और लॉकर के ऊपर पोटली लटकाने से लाभ मिलता है और लक्ष्मी स्थायी रहती हैं। पांचवा गुण, रात्रि से पूर्व पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर हाथ पाँव धोने से चिंताओं से छुटकारा मिलता है और अच्छी नींद आती है दोस्तों। राहु एवं केतु के अमंगल प्रभाव भी नष्ट होते हैं और बुरे सपने भी नहीं आते हैं दोस्तों। छठा गुण, घर में रॉक सॉल्ट लैंप रखने से सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है। वास्तु के अनुसार इस उपाय से घरेलू जीवन में समन्वय और सुख समृद्धि बढ़ती है, रोगों का भी नाश होता है। सातवां गुण, सप्ताह में एक बार नमक मिले पानी से बच्चों को स्नान करवाने से नज़र दोष और स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों में कमी आती है दोस्तों। तो इस प्रकार से आज हमने आप सभी को बताया दोस्तों कि नमक से क्या-क्या फायदे हैं हमारे जीवन में। तो अगली बार हम आप सभी से मिलेंगे एक नया नुस्खा लेकर के दोस्तों, या फिर कुछ नई ज्ञानवर्धक बातें लेकर के जिनसे हमारे आम जीवन में फ़ायदा होता है दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद।